दोस्तों, copyright strike के बारे में तो आप सभी लोगों को पता होगा। यूट्यूब के ऊपर ये बहुत ही क्रिटिकल इशू है। अगर आप यूज़ करते हैं किसी के कंटेंट को, आर्ट को जाने अनजाने में, तो आ सकता है आपके चैनल के ऊपर एक copyright strike जो कि आपके लिए बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता है। यूट्यूब कैसे फाइंड आउट करता है ऐसे कंटेंट को और भेजता है आपके चैनल के ऊपर एक स्ट्राइक, इसी के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। मेरा नाम है अदनान खान, आप देख रहे हैं technicalustadji YouTube channel को। चलें वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताता चलूं कि ये एक स्पॉन्सर्ड वीडियो है, इसको स्पॉन्सर्ड किया है वीडियो ब्लॉग्स ने। और आज हम बात करने वाले हैं copyright strike के बारे में, ये कैसे होता है, इसे कैसे हम बच सकते हैं और सारे मामलात आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो अगर देखा जाए तो पूरी दुनिया में यूट्यूब के अलावा भी डिफरेंट प्लेसेस के ऊपर अगर आप इस चीज़ को देखें तो डिफरेंट वेज़ में अगर आप किसी के कंटेंट को यूज़ करते हैं अपने काम में, किसी भी चीज़ में, तो ये एक इलीगल है। पूरी दुनिया में ये चीज़ को इलीगल माना जाता है। अगर आप देखें किसी का सॉन्ग है, किसी का कोई वीडियो क्लिप है, किसी की कोई इमेज है, किसी की कोई मूवी है, कोई भी चीज़ है जो कि ऑलरेडी इंटरनेट के ऊपर उसने कंटेंट आईडी के साथ अपलोड की हुई है, अगर आप उसको यूज़ करते हैं तो यूट्यूब उसको कर लेता है फाइंड आउट और आपको भेज देता है एक स्ट्राइक, जिससे आपके मसले मसाइल बनना शुरू हो जाते हैं। दोस्तों, अगर आप देखें यूट्यूब के ऊपर डेली बेसिस के ऊपर डेली रूटीन में एक मिनट में बहुत सारी ऐसी वीडियोस अपलोड होती हैं जो कि रियल होती हैं, विदाउट copyright strike होती हैं। तो वो कैसे होती हैं कि यूट्यूब को इस चीज़ को मेंटेन रखना है कि यूट्यूब के ऊपर कोई भी क्रिएटर अगर कोई भी वीडियो अपलोड करता है तो वो copyright फ्री हो, उसके ऊपर copyright strike ना हो, वो डबलिंग वीडियो ना हो और वो रियल पर्सन जो है वो ही उसको सामने लेके आए। अगर कोई फेक पर्सन या थर्ड पार्टी उस चीज़ को करती है तो यूट्यूब उसी के लिए एक उसने लॉ बना के रखा हुआ है जो कि बहुत ही सख्त और ख़तरनाक है। इससे आपको बहुत सारे मसले मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। देखा जाए तो बहुत सारे ऐसे बड़े-बड़े चैनल्स हैं, बॉलीवुड्स के हैं, टी सीरीज़ हैं, ऐसे बहुत चैनल्स जो मिलियंस के सब्सक्राइबर्स रखते हैं अपने पास। उनको क्या करता है यूट्यूब एक कंटेंट आईडी प्रोवाइड करता है। यूट्यूब की जो लाइब्रेरी है वहाँ पे ऑलरेडी उनका डेटा चला जाता है और यूट्यूब उसको सीसी में लेता है, मींस के copyright strike में उस चीज़ को रख देता है। अगर कोई थर्ड पार्टी उस चीज़ को लेती है, अपलोड करती है और यूट्यूब को पता चल जाता है कि ये कंटेंटेड जो है वो copyright है, ठीक है, तो वो यूट्यूब क्या करता है, उसको copyright strike भेज देता है। मान लीजिए कि आप अगर वो डेटा डाउनलोड करके अपलोड कर रहे हैं तो जैसे ही यूट्यूब के ऊपर आप अपलोड करते हैं तो यूट्यूब उसको फ्रेम्स में लेना स्टार्ट कर देता है। वो उसको फ्रेम्स में लेता है, साथ साथ उसका जो है एनालिसिस करता है कि ये वीडियो कॉपीराइटेड है या नहीं है। तो कुछ टाइम का प्रोसीजर्स होता है, प्रोसेसिंग होती है और चेकिंग होती है, फिर वो कॉपीराइट इश्यूज़ जो हैं वो निकाल के सामने रखता है। उसी दौरान वो चेक कर लेता है कि हमारी लाइब्रेरी में, हमारे स्टोरेज में ये डेटा पहले से अवेलेबल है या नहीं है। अगर तो अवेलेबल नहीं होता तो आपके सामने वो रख देता है कि नो इशू फाउंड, और अगर तो वो डेटा डिटेक्ट हो जाता है तो आपको सामना करना पड़ सकता है एक copyright strike का। दोस्तों अगर हम बात करें copyright strike के बारे में, ये क्या होता है, कैसे है, तो यूँ है कि अगर मान लिया जाए कि मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ और आप मुझसे मुखातब हैं तो इसमें copyright strike का सवाल ही पैदा नहीं होता। copyright strike तब आता है जब आप किसी और का कंटेंट इस्तेमाल करते हैं अपनी वीडियोस में या प्रॉपर आप उस चीज़ को इस्तेमाल करते हैं, तो यूट्यूब फाइंड आउट कर लेता है, क्योंकि उसकी ओरिजिनल जो गैलरी होती है वहाँ पे कंटेंट आईडी इसकी ऑलरेडी पड़ी है, तो वो डिटेक्ट करके आपको copyright strike जो है वो भेज देता है। अगर तो ओरिजिनल पर्सन है, आपको परमिशन देता है कि आप इसको यूज़ कर सकते हैं तो आप ही इसको यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ वो स्ट्राइक भेज के आपके चैनल को ख़त्म भी करवा सकते हैं। और इसी के साथ अगर हम बात करें कि आप कैसे इस copyright strike से बच सकते हैं, तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छी वेबसाइट है जिसका नाम है वीडियो ब्लॉक्स। उसके ऊपर आप जा सकते हैं, एक हफ्ते की फ्री उसकी जो है वो मेंबरशिप है, वो आप ज्वाइन करें, अपनी वीडियोस डाउनलोड करें। Let's suppose कि अगर आप मल्टीपल वीडियोस के ऊपर काम कर रहे हैं और आपको चाहिए एक नदी, उसके ऊपर से आपने शूट करना है, वो उसको आपने ऐड करना है अपनी वीडियोज़ में, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है वीडियो ब्लॉग्स का, जिन्होंने इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है। तो आप उनकी वेबसाइट के ऊपर जाके सात दिन के अंदर जो भी आप वीडियोस अपलोड करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं, उसके ऊपर कोई भी आपको copyright strike नहीं आएगा। तो वो सारा कुछ जानने के लिए हमको जाना पड़ेगा अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर, तो हम चलते हैं वहाँ पे, समझते हैं, सीखते हैं और फ्री मेंबरशिप जो है उससे फ़ायदा हासिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आगे हम अपनी मोबाइल स्क्रीन के ऊपर और अभी हम जाने वाले हैं गूगल के ऊपर। गूगल पे जाके आपने फर्स्टली टाइप करना है वीडियो ब्लॉग्स, ठीक है। जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है वीडियो ब्लॉग्स, आपने ओपन करना है। इसकी जो फर्स्ट पेज आ रहा है ऑफिशियल, उसको आपने क्लिक कर लेना है स्टॉक वीडियोस को, ठीक है। मैं इंटरनेट ओपन कर लेता हूँ और यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं, ठीक है। ये है स्टोरी ब्लॉक्स, ठीक है। यहाँ पे आप कोई भी वीडियो यहाँ से अगर उठाते हैं, अपने काम के लिए इस्तेमाल करते हैं, उस चीज़ को यूज़ करते हैं, तो कभी भी आपको copyright strike जो है वो नहीं आ सकता। यहाँ पे सारी उन्होंने अपनी वेबसाइट्स के हवाले से, सर्विसेज के हवाले से डिटेल्स आपको ऑलरेडी प्रोवाइड की है, तो आप यहाँ से कोई भी वीडियो जो है उसको फ्री ऑफ कॉस्ट और विदाउट copyright strike जो है आप यहाँ से ले सकते हैं। Let's suppose यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ स्टोरी, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास काफ़ी सारे वो ऑप्शंस दे देता है कि आप इस हिसाब से आप जो है स्टोरी डाउनलोड कर सकते हैं। मैं इंस्टाग्राम स्टोरीज़ करता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास इंस्टाग्राम स्टोरीज़ के रिलेटेड जो है वो डेटा आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रिलोड होके तो यहाँ पे मेरे पास जो है वो मॉडर्न इंस्टाग्राम स्टोरीज़, ठीक है, एआई आ जाता है। उसके बाद ये डिफरेंट स्टोरीज़ मेरे पास आ जाती हैं, तो आप यहाँ से कोई भी चीज़ जो है वो उसको उठा सकते हैं। Let's suppose मैं दूसरी सर्च करता हूँ, यहाँ पे एक मैं म्यूज़िक लेता हूँ, ठीक है, मैं सैड सॉन्ग करता हूँ तो यहाँ पे सैड सॉन्ग जो हैं उसके रिलेटेड जो है वो सारी डिटेल्स आ जाती है मेरे पास, ठीक है। तो मैं यहाँ से सॉन्ग जो हैं उसको भी देख सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कर देता हूँ सैड सिंगल, ठीक है, सॉन्ग्स के रिलेटेड। तो यहाँ पे वो सर्च करता है और यहाँ पे मेरे सामने रिज़ल्ट प्रोवाइड करता है। ये जितनी भी वीडियोस आपके सामने नज़र आ रही हैं आपको, आप यहाँ से डाउनलोड करके अपने यूट्यूब के जो भी वीडियोस है उसमें आप उसको ऐड कर सकते हैं, तो उसका कोई भी copyright strike जो है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ये फ्री मेंबरशिप है, एक वीक के लिए आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद जो भी आपके होंगे, अगर आपको ये अच्छी चीज़ लगती है, सर्विसेज अच्छी हैं, तो आप इसको पेड भी कर सकते हैं और लाइफ टाइम के लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। फोर के में आपको वीडियोस मिल सकती हैं, एच डी में वीडियोस मिल सकती हैं, यहाँ पे डिफरेंट फॉर्मेट्स हैं, तो आपको किसी भी फॉर्मेट में यहाँ से वीडियोस को अच्छे तरीके से आप यहाँ से उठा सकते हैं। तो मैं आप मैं चाहता हूँ कि मैं आपको एक वीडियो जो है वो प्ले करके दिखा दूँ, ठीक है। म्यूज़िक को मैं ऑफ़ रखता हूँ और मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ। जब आपने इसको ज्वाइन करना तो आप ज्वाइन नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप इसको ज्वाइन कर लेंगे अच्छे तरीके के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे ये आता है एशियन थर्ड, तो इसको मैं ओपन करता हूँ, ठीक है। वो पहले इसलिए नहीं हो रहा था क्योंकि मैंने एरोप्लेन मोड किया हुआ था, तो इस वजह से वो इशू आ रहा था थोड़ा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने इसके म्यूज़िक ऑफ रखा हुआ है और यहाँ से आप कोई भी जो है वीडियो डाउनलोड करके आप अपने यूट्यूब के किसी भी मल्टीपल वीडियोस में उस चीज़ को ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे बेबीज़ के रिलेटेड जो है वीडियोस आ गई है। अगर आप बेबी का चैनल है, ठीक है, बेबी केयर के हवाले से आपका क्रिएशंस का चैनल है, तो आप यहाँ से बहुत सारा अच्छा कंटेंट उठा सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट और विदाउट एनी copyright strike के, तो आप इसको अपने काम में यूज़ कर सकते हैं।
दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल के ऊपर अगर नए आए तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और लाइक लाजमी कीजिएगा। ऐसी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस देखने के लिए इस चैनल के साथ बने रहें।